हेलो दोस्तों, आप सबका हमारे किचन में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके साथ सबकी फेवरेट और बहुत ही टेस्टी Schezwan Chutney की रेसिपी शेयर करूंगी और इसकी बहुत ही सरल और आसान विधि बताऊंगी, जिससे कि आप इसे कभी भी बनाकर पकोड़े, नूडल्स, फ्राइड राइस आप चाहे उसके साथ एंजॉय कर सकते हैं। ये आपको ज़रूर पसंद आएगी। तो इसके लिए वीडियो को एंड तक पूरा देखिए। और आप सबसे हमारी छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक शेयर करें और ऐसे ही अच्छी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन प्रेस कर लें। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे हम एक बाउल ले लेंगे और इसमें 1.5 टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर डालेंगे और साथ ही 3 टेबल स्पून पानी ऐड कर लेंगे। यहाँ पर हमें कॉर्नफ्लावर का घोल बनाकर रेडी करना है। तो पानी ऐड करके इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें कोई भी गुठली या लम्स ना रहे। तो यहाँ पर हमारा कॉर्नफ्लावर का घोल बनकर रेडी हो गया है। इसे हम साइड में रख देंगे और आगे का प्रोसेस करते हैं। गैस पे हमने एक पैन रख लिया है। इसमें 2 छोटे चम्मच ऑयल ऐड कर लिया है। ऑयल को गर्म होने देंगे। तो यहाँ पर हमारा ऑयल अच्छे से गर्म हो गया है। इसमें हम अदरक, लहसुन और मिर्च का पेस्ट ऐड करेंगे। यहाँ पर हमने 4 से 5 लहसुन, 1 से 2 हरी मिर्च और 1 इंच जितना अदरक का टुकड़ा लिया है, जिसे हमने ग्राइंडिंग जार में पेस्ट बना लिया है। तो इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो इसे चलाते हुए 1 से 2 मिनट इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे ताकि इसमें कच्चापन निकल जाए और ये अच्छे से फ्राई हो जाए। आप नए हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ये बिल्कुल फ्री है। और साथ ही बेल आइकन प्रेस कर ले, जिससे आपको आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगी। यहाँ पर हमारा पेस्ट अच्छे से फ्राई हो गया है। यहाँ पर हमने 2 चम्मच मिर्च पाउडर ऐड किया है। तो यहाँ पर हमने काश्मीरी लाल मिर्च यूज़ की है। साथ ही स्वाद अनुसार नमक ऐड कर लेंगे और आधी छोटी चम्मच रेड फूड कलर लिया है। तो इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। साथ ही हम 1.5 ग्लास पानी ऐड कर लेंगे और इसे अच्छे से चलाते हुए फ्राई होने देंगे। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे। Schezwan Chutney को हम अच्छे से पकने तक बॉईल करेंगे। तो आप देख सकते हैं हमारा बॉईल आना शुरू हो गया है। तो इसे अच्छे से बॉईल करेंगे जिससे कि हमारी चटनी अच्छे से कुक हो जाएगी। तो आप देख सकते हैं 3 से 4 मिनट हमने इसे अच्छे से बॉईल कर दिया है।
अच्छे से बॉईल होने के बाद इसमें कॉर्नफ्लावर का हमने जो गोल रेडी किया था इसे डालेंगे। तो इसे डालने से पहले एक बार इसे अच्छे से चला दे, क्योंकि कॉर्नफ्लावर तले में बैठ जाता है। तो कॉर्नफ्लावर मिलाकर इसे अच्छे से चलाना है। कॉर्नफ्लावर का गोल मिलाने के बाद हमारी चटनी गाढ़ी होनी शुरू हो जाएगी। तो इसे हम 2 से 3 मिनट और पकाएंगे, जब तक कि हमारी चटनी अच्छे से गाढ़ी ना हो जाए। तो आप देख सकते हैं हमारी चटनी अच्छे से गाढ़ी हो गई है। तो हमारी चटनी अच्छे से बन गई है। अब यहाँ पर हम 1 चम्मच डार्क सोया सॉस ऐड करेंगे, जिससे कि हमारी चटनी और टेस्टी बनेगी। तो इसे ऐड कर लिया है।
अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर लेंगे।
तो देखिए यहाँ पर हमारी सुपर डुपर टेस्टी Schezwan Chutney बनकर तैयार है। आप इसे गर्मा गर्म सर्व कीजिए, ये बहुत ही टेस्टी बनी है। आप चाहे तो इसे स्टोर भी कर सकते हैं। आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको हमारी Schezwan Chutney की रेसिपी कैसी लगी। Schezwan Chutney का वीडियो आपको अच्छा लगा है तो इसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलिए। फिर मिलते हैं एक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye. Thanks for watching, thank you.